दोस्तों सब्सक्राइब करें Budget Gardening Channel को और प्रेस करें इस बेल आइकॉन को ताकि आप देख पाए वीडियो सबसे पहले। Hello Viewers, मैं रवि आप सभी का स्वागत करता हूं Budget Gardening Channel पे। और आज हम बात करने वाले हैं Chandni plant की। इसे Crap jasmine, Tagar और Chandni कई नामों से जानते हैं। इस प्लांट को Chandni के अलावा भी कई नामों से जाना जाता है, जैसे crab jasmine, moonbeam, carnation of India, Chandni, Tagar और कुछ इलाकों में इसे Tagri भी बोलते हैं। Chandni एक ट्रॉपिकल सर, सर्बी प्लांट है और ये पूरी तरह से ग्रो करने के बाद एक छोटी सी झाड़ी नुमा छोटा सा पेड़ के शक्ल में हो जाता है और इसकी हाइट करीब छः से आठ फीट तक चली जाती है। ये जो आप देख रहे हैं ये ड्वार्फ Chandni है। इसकी हाइट एक दो से दो से ढाई फीट होती है। ये वेरीगेटेड है, डबल लेयर Chandni है। इसके फूल सिंगल पेटल नहीं होते हैं, इनमें मल्टी पेटल्स होते हैं और डबल लेयर में पेटल्स होते हैं। और एक होती है जो इंडिया में बहुत ही कॉमनली पाई जाती है, जिसे हम लोकल भाषा में Tagar कहते हैं। इन सब Plants को भी हम Tagar बोल बोलते हैं। वो एक ही प्रजाति की बहुत सारी वेराइटी हैं। तो वो जो होती हैं वो सिंगल पेटल होती हैं। उसकी पिक मैं इस वीडियो में मेंशन कर दूंगा। वो मेरे पास अभी उसके दो प्लांट है, पर वो दोनों ग्राउंड में नीचे लगे हुए हैं। अभी आप जो देख रहे हैं एक वेरीगेटेड वेराइटी है। इसमें जो फूल होते हैं ये डबल लेयर होते हैं और अभी ये फूल खिला नहीं है। तो इसके फ्लावर जो होते हैं, जो नॉर्मली हम इंडिया में देखते हैं सिंगल पेटल, उनसे इसके फूल डबल साइज के होते हैं। और ये जो लीव्स हैं आप देख सकते हैं काफ़ी डार्क ग्रीन इनकी फॉलिएज है। ये भी काफ़ी ग्लॉसी होती है, शाइनी इनका सरफेस होता है। और अगर मैं बात करूँ जो हम लोकल यहाँ मिलते हैं उनकी लीव्स और इनकी लीव्स में अगर कंपेयर किया जाए तो ये लीव्स काफ़ी छोटी है। वो लीव करीब छः से सात इंच तक लंबी हो जाती है, जो नॉर्मली हमारे यहाँ इंडिया में जो Crap jasmine बोले या जो Chandni plant होती है वो पाई जाती है। उनकी पत्तियाँ इन पत्तियों से करीब काफ़ी बड़ी और इनसे ज़्यादा शाइनी और डार्क कलर की ग्रीन होती है। अगर हम इन्हें ऐसे ही ग्रो करते रहें तो ये करीब छः से आठ फीट के एक छोटा सा प्लांट बन जाते हैं, जो करीब चार से छः फीट के एरिया में भी कवर करते हैं और पूरी तरह से एक छोटा सा एक पेड़ कह सकते हैं। अगर हम बात इनके फूलों की करें तो वैसे तो बाहर के टाइम में इन पे ज़्यादा फूल आते हैं या गर्मियों के मौसम में इनमें ज़्यादा फूल आते हैं, बट पूरे साल इनमें फूल लगते हैं। ऐसा नहीं है कि विंटर में बिल्कुल भी फूल नहीं आते हैं, फूल आते हैं, थोड़े कम हो जाते हैं बट आते हैं। और इंडिया में ये इतना कॉमन है कि आप जिस भी घर में थोड़ी सी भी जगह होती है, उनके घर के बाहर या कहीं भी एक छोटा सा पौधा लग सके, आप कॉमनली इस पौधे को आप भारत के हर घर में लगभग पाएंगे। और इनके फूलों का अगर मैं बात करूँ तमिलनाडु या ऐसे स्टेट की जो साउथ के स्टेट हैं, तो वहाँ पे ये बहुत ही कॉमन प्लांट है और वहाँ पे लगभग सभी मंदिरों में या सभी घरों में पूजा के लिए इस फूल का यूज़ किया जाता है। और उत्तर भारत में भी कुछ ऐसा ही हाल है, यहाँ भी इनके फूलों के सबसे ज़्यादा यूजेज पूजा में और मंदिरों में ही किया जाता है और आपको लगभग सभी जगह इसके पौधे मिल जाएंगे। सिर्फ नाम अलग-अलग हो सकता है बट पौधा यही होगा। मेरे पास एक ड्वार्फ Chandni भी है जिसके आप देख सकते हैं, इस, इसके फ्लावर सिंगल पेटल होते हैं और इसकी लीव्स भी काफ़ी छोटी होती है। और इसे मैंने स्पेशली बोनसाई के लिए रखा है। अभी इसे शिफ्ट नहीं किया, बट अभी थोड़ी बहुत बारिश हुई है, कुछ दिनों काफ़ी बारिश हुई है, बट अभी पूरी तरह से बारिश के मौसम आई नहीं है यहाँ पे। जैसे ही बरसात का सीज़न शुरू हो जाएगा उसके बाद मैं इसे बोनसाई पॉट में शिफ्ट करूँगा और फिर इसकी वायरिंग और जो भी केयर है bonsai as a bonsai grow करने के लिए उसकी भी वीडियो मैं आपके साथ शेयर करूंगा जब भी इसे रिपोर्ट करूंगा या इसे बोनसाई की तरह ट्रेन करूंगा। आप इस प्लांट को फुल सनलाइट में भी ग्रो कर सकते हैं, या अगर जैसे मैंने अभी इसे पार्शियली शेड में ग्रीन नेट के नीचे रखा हुआ है उसे वैसे भी आप रख सकते हैं। जो मेरा जो मेन प्लांट है, एक जो सिंगल पेटल वाली, वो मैंने ज़मीन पे लगा रखा है, तो वो तो पूरी तरह से धूप में है और वो काफ़ी अच्छे से ग्रोथ कर रही है। अगर मैं बात करूँ तो ये जो प्लांट आप देख रहे हैं इनसे भी ज़्यादा अच्छी ग्रोथ वो जो ज़मीन में लगी हुई है और पूरी सनलाइट में है वो कर रही है। इनकी पत्तियां एवरग्रीन हैं, ये पूरे साल बिल्कुल हरी रहती हैं और जब इन पे फूल ना भी हो तो भी ये प्लांट इन पत्तियों के कारण देखने में बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। तो जैसे ये भी एक सब ट्रॉपिकल पौधा है और ये इंडियन कंडीशन में बहुत अच्छे तरीके से ग्रो करता है। अगर हम इस प्लांट को बड़े गमलों में उगाना चाहते हैं तो उसमें भी हम इसे ग्रो कर सकते हैं। गमलों में इस बात का खास ख्याल रखना होगा कि इन्हें रेगुलर टाइम पे पानी चाहिए होता है। इन्हें मोस्ट कंडीशन में, मोस्ट सॉइल में ग्रो करना काफ़ी अच्छा लगता है और मोस्ट सॉइल में ये काफ़ी अच्छे तरीके से ग्रो भी करते हैं। अगर हम इस प्लांट के सॉइल की बात करें तो इन्हें वेल ड्रेन सॉइल बहुत पसंद है। अगर इस प्लांट के जड़ों में पानी रुकने लगा तो ये प्लांट को डैमेज कर सकता है। मैंने देखा है जब मैंने इसे पॉलीथीन बैग में, जिसमें अभी ये लगा हुआ है, उसमें ही रखा हुआ था, बट मैंने इसे एक बोनसाई ट्रे में पानी भरकर रख दिया था। तो हुआ क्या, कुछ दिनों बाद मैं नोटिस कर रहा था कि इसकी पत्तियां अचानक से पीली पड़ने लगी। उसके बाद मैंने इसे उस बोनसाई पॉट से निकाल कर इसे मैंने ऐसे ही रहने दिया और एक दो दिन तक इसे मैंने पानी नहीं। तो उसके बाद मैंने देखा कि जो पीली पत्तियां थी वो तो झड़ गई, बट जो फिर से इनका जो बाकी बची हुई पत्तियां थी वो अच्छे से ग्रो करने लगी। ये काफ़ी, अगर इनमें ज़रा सा भी पानी का लेवल ज़्यादा हो गया तो ये उसके सिम्टम्स तुरंत अपने लीव्स के थ्रू शो कर देते हैं। अगर इनकी पत्तियां पीली पड़ रही हैं तो आपको ध्यान रखना होगा कि आपने वाटरिंग ज़्यादा की है और आपका मिट्टी सही से ड्रेन नहीं कर पा रहा है वाटर को। आपको चाहिए इसमें, इस प्लांट में वाटरिंग ध्यान से करें और अगर किसी तरह से आपकी ड्रेनेज अच्छी नहीं है तो उस आ, उस पॉट की मिट्टी को, या आपने मेनली ये प्रॉब्लम पॉट में ही आती है, तो उस पॉट की मिट्टी को आप चेंज कर दें और ऐसा सॉइल का यूज करें जो वेल ड्रेन सॉइल हो। जैसे अगर आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है तो आप मिट्टी ले लें, उसमें उतनी मात्रा में सैंड ऐड कर लें। अगर आपके पास है तो कोकोपीट या परलाइट भी यूज कर सकते हैं। इससे होता क्या है कि आपकी मिट्टी काफ़ी लाइट वेट हो जाती है, जिससे एक तो इसके रूट्स को भी इसमें ग्रो करने में काफ़ी आसानी होती है और काफ़ी ईजिली जो इनके जो न्यू रूट्स होते हैं वो आसानी से उसमें फैल पाते हैं। और दूसरी जो भी हमारी एक्स्ट्रा वाटर होगी, जैसे अगर हमने पानी डाला और वो जितना इनको पानी चाहिए होगा वो मिट्टी सोख लेगी और उसके बाद जो बाकी बची हुई जो पानी है वो नीचे ड्रेन होल से बाहर निकल जाएगी। इससे हमारा पौधा सेफ रहेगा और अच्छे से फ्लावरिंग भी करते रहेगा। अगर इनकी सॉइल एंड फर्टिलाइज़र की बात करें तो आप किसी भी तरह की ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र अपने सॉइल में मिक्स करके यूज़ कर सकते हैं। मैंने वैसे जो इसके लिए सॉइल तैयार किया है, मैंने जो इसके लिए सॉइल तैयार किया है, इसमें मिट्टी है, रेत है, कोकोपीट है और कंपोस्ट है। इस तरह से सॉइल मिक्स यूज करने से आपका प्लांट काफ़ी हेल्दी रहता है और अच्छे से ग्रोथ भी करता है और आपका जो सॉइल मिक्स होता है वो भी काफ़ी लाइट वेट होता है और अच्छे से पानी को ड्रेन कर लेता है। और अगर इनकी बात करें जब ग्रोइंग सीजन होता है उस समय हम इन्हें लिक्विड फर्टिलाइज़र ऑफर कर सकते हैं हर पंद्रह दिनों में। लिक्विड फर्टिलाइज़र में आप एनपीके का भी लिक्विड फर्टिलाइज़र यूज कर सकते हैं या मस्टर्ड केक या किसी तरह की ये जो हम काउडंग यूज़ करते हैं उनकी भी लिक्विड फर्टिलाइज़र हम बनाकर यूज़ कर सकते हैं अपने पौधों में। इससे पौधे को जब फ्लावरिंग सीजन में ज़्यादा एनर्जी चाहिए होता है तो वो जो हम लिक्विड फर्टिलाइज़र यूज़ करते हैं एज अ फूड सप्लीमेंट, वो मदद करता है इन प्लांट को अपनी ग्रोथ को बनाए रखने में और ये हेल्प करता है इनकी अच्छी फ्लावरिंग में। अगर हम बात करते हैं इनकी प्रोपगेशन की तो हम एयर लेयरिंग के थ्रू इनके पौधे ग्रो कर सकते हैं या फिर जो इनकी रूट लेवल से निकलने वाली सकर्स होती हैं, न्यू जो ग्रोथ इनकी होती है, न्यू स्टेम जो इनके जड़ों के पास से निकलते हैं, उसकी उसे हम उखाड़ कर जिसमें थोड़ी सी भी रूट हो उससे नई जगह पे ग्रो कर सकते हैं। वो भी काफ़ी ईजिली ग्रो कर जाता है। बट मोस्टली मैंने देखा है कि इसे एयर लेयरिंग के थ्रू ही ग्रो करते हैं नर्सरीज में भी। अगर आप इसकी एयर लेयरिंग करते हैं तो करीब एक महीने में, जैसे अगर मैंने आज इस ब्रांच पे एयर लेयरिंग किया तो करीब एक महीने में इससे नई रूट्स ग्रोथ हो जाएंगी और एक महीने बाद आप इसके नीचे से जहाँ से आपने एयर लेयरिंग किया उसके थोड़े नीचे से आप कट करके इसे नए गमलों में शिफ्ट कर सकते हैं। इस तरह आपके पास एक पौधा, जो अभी आपके पास एक पौधा था उससे आप दो या तीन जितने भी आप ब्रांचेज हैं, जितना आप उन्हें ग्रो करना चाहते हैं, काटना चाहते हैं, तो आप उससे उतने मल्टीपल प्लांट बना सकते हैं। तो चलिए अब इन्हें हम पैकेट से अलग करते हैं और इनकी जो रूट है उसे चेक करते हैं, इनकी ग्रोथ कैसी चल रही थी, इनकी रूट बॉन्डिंग शुरू हुई है नहीं। आप देख सकते हैं ये जो टैप रूट है वो पॉली बैग से बाहर आ रहा है, फिर एक इधर से भी टैप रूट इसकी बाहर आ चुकी है। तो इसका मतलब इनकी ग्रोथ तो काफ़ी ज़बरदस्त हो रही थी। ये वाइट वाइट से आपको इनके जो फीडर रूट्स हैं वो दिख रहे होंगे। अभी रूट बॉन्डिंग तो नहीं स्टार्ट हुई है बट नीचे में कुछ ज़्यादा रूट्स हो गई हैं। तो अभी मैं ये जो टैप रूट है इन्हें हटा दूंगा, इसे भी। और अभी जून का महीना है तो मैं नहीं चाहता कि रूट बॉल को अभी डैमेज करूं, इसलिए जैसे ये है वैसे ही मैं रहने दूंगा, इसे डैमेज नहीं करूंगा। बस ये जो टैप रूट्स हैं इन्हें मैं रिमूव कर दूंगा।
तो अभी मैंने जब इसे पैकेट से रिमूव किया तो मैंने एक चीज़ नोटिस किया कि उन्होंने नर्सरी वालों ने जिसमें इसे उगाया है बिल्कुल ही बालू मिट्टी है, क्योंकि जब मैं इसे टच कर रहा हूँ तो इस पर मुझे रेत फील हो रही है, या आप देख भी रहे हो काफ़ी जो बारीक सा बालू मिट्टी इन्होंने यूज किया है प्लांट को लगाने के लिए। तो अभी मैंने इसे ग्रो करने के लिए एक 10 इंच का पॉट लिया है और इसमें जो इनिशियल सॉइल बेडिंग थी वो मैंने कर रखा है और उसके ऊपर से मैंने जो सॉइल मिक्स हमने तैयार किया था वो भी मैंने थोड़ा सा भर लिया है। और अब इस हाइट के बाद हम ये रखकर चेक कर लेंगे कि जो हमारा प्लांट है वो सही हाइट में आ रहा है या नहीं, और उसके बाद हम जो बची हुई हमारी मिट्टी है वो इसमें फिल कर देंगे। तो पहले चेक कर लेते हैं हमारा प्लांट की हाइट क्या है। I think ये सही है। तो जो हमारी बची हुई मिट्टी है हम उसे अब इसमें भर लेते हैं। तो हमने इसकी जो सॉइल थी वो पूरी तरह से भर लिया और मैंने हल्के हाथों से इस मिट्टी को दबा दिया ताकि जो इनमें एयर पॉकेट्स हों वो ख़त्म हो जाए। और स्पेशली मैंने जो किनारे होते हैं गमलों के उन्हें मैंने अच्छी तरीके से दबा दिया ताकि हमारा जो पानी है वो नीचे की तरफ ड्रेन होल से डायरेक्ट ना निकल जाए, इसलिए दबा दिया और जो हमारे एयर पॉकेट्स हैं वो बिल्कुल भी ख़त्म हो जाए। अब टाइम है पानी देने का। जब हम पहली बार पानी दे रहे हो तो अच्छे से पूरे गमले को, पूरे गमले की मिट्टी को अच्छी तरीके से भीगा, इतना पानी दे कि पूरी की पूरी मिट्टी भीग जाए। इसे सॉगी नहीं करना है, जस्ट हमारी पूरी मिट्टी मॉइस्ट हो जाए। तो हमने एक बार पानी लगा दिया, अब इसके बाद हम वेट कर रहे हैं कि ये पानी नीचे चला जाए और फिर हम थोड़ी और पानी इसमें ऐड कर दें। कभी-कभी इनकी पत्तियों पे आप देखेंगे कि वाइट वाइट से कुछ धब्बे बन गए हैं, वो इन पे लगने वाले एक कीड़े हैं। अगर कम पैमाने पे इस पे कीड़े लगे हों तो आप नॉर्मली पानी और डिटर्जेंट का घोल बनाकर इस पे आप स्प्रे करेंगे तो वो कीड़े ख़त्म हो जाएंगे। अगर कीड़ों का प्रकोप ज़्यादा हो चुका है, वो ज़्यादा इफेक्ट कर चुके हैं पत्तियों और पौधों को, तो आप नीम ऑयल का भी यूज कर सकते हैं। अगर आप 8 से 10 दिनों पे नीम ऑयल का स्प्रे करते हैं तो 2 से 4 स्प्रे के बाद वो जो कीड़े होंगे या मिलीबग हो या फिर वो वाइट वाइट सी लगने वाली माइट्स हो, वो सारे खत्म हो जाएं। अगर आपके प्लांट पे कीड़े ना भी हों तो, तो 15 से 20 दिनों में एक बार नीम ऑयल के स्प्रे से आपकी प्लांट की हेल्थ काफ़ी अच्छी रहेगी और उस पर किसी तरह के कोई कीड़े का या पेस्ट का अटैक नहीं होगा और वो अच्छे से ग्रो करता रहेगा। तो हमने जो पानी लगाया था वो बिल्कुल सूख चुका है, तो फिर से एक बार हम इसे पानी लगा देते हैं। इतना पानी काफ़ी है। और अभी अगर आप चाहें तो कुछ दिनों के लिए बिल्कुल इस शेड एरिया में इसे रख सकते हैं, बट मैंने इसके रूट को डैमेज नहीं किया है, इसलिए इसे मैं जैसे ये ग्रीन नेट के शेड में था उसे ऐसे ही रहने दूंगा, इसे कोई प्रॉब्लम नहीं है। I hope आपको अच्छे से समझ लग गई है कि कैसे अपने Crap Jasmine या Chandni plant की केयर करना है। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो please like, comment and share करना ना भूलें। Thank you for watching this video.